नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो चुनावी चौसर में और मैं आत्मजा आपके साथ। देखिए, bihar vidhansabha chunav में अभी लगभग 14 महीने का वक्त बचा हुआ है, लेकिन अभी से ही NDA में सीट बंटवारे को लेकर चर्चा तेज हो गई है और NDA के जो सहयोगी दल है वो प्रेशर पॉलिटिक्स करना शुरू कर चुके हैं, चाहे वो chiragpaswan हो, जीतन राम मांझी हो या फिर उपेंद्र कुशवाहा। सबसे पहले तो chiragpaswan ने NDA के खिलाफ जाकर बयानबाजी करनी शुरू की, उसके बाद से उनको काबू में भाजपा ने किया। अब उपेंद्र कुशवाहा अपनी ही पार्टी की यात्रा कर रहे हैं, इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं। और यह सोचने वाली बात है कि जब कोई अपनी पार्टी का कार्यक्रम कर रहा है तो फिर भाजपा उनको क्यों काबू में करना चाहती है। आपको बता दें कि इसको लेकर के कल भगवान सिंह कुशवाहा की तरफ से एक बयान दिया गया कि उपेंद्र कुशवाहा जो यात्रा करने वाले हैं उसमें नीतीश कुमार की पार्टी जदयू और भाजपा को भी शामिल होना चाहिए था। तो इस पर फिर से एक बार सियासत छिड़ी हुई है, तो आइए इस मुद्दे पर बातचीत करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है senior journalist Saroj Singh ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत धन्यवाद।
सर, NDA के सहयोगी दल जो हैं अपनी भी पार्टी की तैयारियां कर रहे हैं, chiragpaswan भी सीटों की मांग ही कर रहे हैं, दबाव अभी उन्होंने बनाया नहीं है, उपेंद्र कुशवाहा भी अपनी पार्टी की यात्रा कर रहे हैं, लेकिन भाजपा कहीं ना कहीं असहज नजर आ रही है इन सब चीजों से। क्या लगता है आपको, ऐसा क्यों है?
देखिए, असहज होना स्वाभाविक है, न केवल भाजपा बल्कि जनता दल यूनाइटेड भी, जो बड़े पार्टनर हैं NDA के, क्योंकि इन दोनों को लगता है कि जैसे जैसे सहयोगी पार्टियां, छोटी पार्टियां मजबूत होगी, उतने ही सीटों की मांग बढ़ाएंगे, चाहे वो chiragpaswan हो, जीतन राम मांझी हो, चाहे उपेंद्र कुशवाहा हो। कल ही जो बयान आया भगवान सिंह कुशवाहा का, वो क्या बतलाता है? वो ये बतलाता है कि आप लिमिट में रहिए, लेयर मत छोड़िए। अब उपेंद्र जी के पार्टी का कहना है भाई कि मेरा अपना कार्यक्रम है, हमारी पार्टी का सदस्यता अभियान चल रहा है, ये रथ यात्रा यात्रा पर हम निकल रहे हैं, इसमें किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए, ये तो NDA को मजबूत करने के लिए है। लेकिन उसमें आप जब कंडीशन जोड़ दीजिएगा कि उसमें भाजपा के भी लोग होने चाहिए, जनता दल यूनाइटेड के भी लोग होने चाहिए, तब यहाँ पर मैसेज जाता है कि NDA की जो बड़ी पार्टियां हैं वो सहयोगी दलों पर लगाम लगा रही है, उसको कंट्रोल करना चाहती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टिकटों की मांग ये लोग नहीं करें।
सर, तो कंट्रोल करने के पीछे वजह होती है, तो क्या लोगों को लगता है कि उपेंद्र कुशवाहा अगर जाके यात्रा करते हैं पूरे बिहार में तो वो लोगों को इन्फ्लुएंस कर लेंगे अपने लिए और लोगों को ज़्यादा लगेगा कि नहीं उपेंद्र कुशवाहा को भी ज़्यादा सीटों पे चुनाव लड़ना चाहिए, इस बात से डर रही है भाजपा जदयू?
स्वाभाविक है कि जब कोई भी यात्रा होती है, किसी भी पार्टी की होती है, तो उसको ज़मीन से फीडबैक मिलता है कि किस इलाके में हम कितने मजबूत हैं, कहाँ कितने कमज़ोर हैं, हमको कितनी सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए, ज़्यादा सीटें कहाँ मांगनी चाहिए, किस इलाके में मांगना चाहिए, पूर्व बिहार में मांगना चाहिए।
सेंट्रल बिहार में मांगना चाहिए, शाहबाद के इलाके में मांगना चाहिए, कहाँ मांगना चाहिए। तो एक एक मोटा आउटलाइन नेता के दिमाग में चला आता है यात्रा के दरमियान, क्योंकि एकदम ज़मीन से फीडबैक आता है। तो स्वाभाविक है कि जब किसी को लगेगा कि हम, हमारी पॉपुलैरिटी इतनी है, लोग हमको इतना पसंद कर रहे हैं, तो हम कम सीटों पर क्यों माने। तो डिमांड जब बनता है तो इस फीडबैक का बड़ा महत्व होता है। तो जो उपेंद्र कुशवाहा यात्रा पर निकल रहे थे, उन पर जो एक अड़चन लगा रही है कि जेडीयू के नेता भगवान सिंह कुशवाहा, इसको आप पार्टी लाइन भी मान सकते हैं, चूँकि खंडन अभी तक कुछ हुआ नहीं है कि भाई उसमें जेडीयू के लोग भी रहें, BJP के लोग रहें, तो कहीं ना कहीं से उनके यात्रा को कंट्रोल करने के लिए, और ऐसा नहीं जाए कि जो समर्थन मिल रहा है वो केवल उपेंद्र कुशवाहा को मिल रहा है, जब सब पार्टी के लोग होंगे तो होगा कि NDA को समर्थन मिल रहा है, और अकेले समर्थन मिलेगा तो लगेगा उपेंद्र कुशवाहा को मिल रहा है। तो स्वाभाविक है कि इस तरह के बयानबाजी हो रहे हैं कि कंट्रोल में रखा जाए।
सर, नियम तो सबके लिए बराबर होने चाहिए। जब जदयू में से भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यात्रा करने वाले हैं तो उन्होंने तो किसी सहयोगी दल को शामिल नहीं किया है, ऐसी खबरें नहीं आ रही है कि लोजपा भी रहेगी, उपेंद्र कुशवाहा भी रहेंगे, BJP भी रहेगी, तो फिर उपेंद्र कुशवाहा पे ऐसा अंकुश लगाना कहाँ तक सही है?
देखिए, युद्ध और प्यार में कोई नियम नहीं होता है, समय तय कर देता है कि आपको क्या करना चाहिए। तो जो बड़ी पार्टियां हैं जिसके पास ताकत है वो अपने हिसाब से नियम बनाती है और अपने हिसाब से उसको छोटे सहयोगी दलों पर लाद देती है। तो इसमें नियम का कहाँ सवाल उठ रहा है। अब जैसे चिराग पासवान का एक छोटा सा उदाहरण लीजिए, लगातार बयान आ रहे थे चिराग पासवान के, आपने पिछले दस दिन से कोई बयान सुना है चिराग पासवान का?
सर, लेकिन इसका मतलब तो ये नहीं है ना कि चिराग पासवान भाजपा का बात मान लिए हैं या फिर नीतीश कुमार की बात मान लिए हैं।
नहीं नहीं, हम वो बात नहीं कर रहे हैं आत्मजा जी। आप चिराग पासवान के पॉलिटिक्स को फॉलो अगर करती, आप करती ही चिराग पासवान को फॉलो, आप पिछले दस दिन के उनके बयानों को देख लीजिए और दस दिन पहले के बयानों को देख लीजिए, दोनों में आपको अंतर साफ-साफ दिखेगा। इसका मतलब है कि भाजपा ने उनको समझा दिया कि आपको कहाँ कब कैसे बोलना है।
सर, पहले वैसे इश्यूज भी थे जिन पे कि लोग बयानबाजियां कर रहे हैं, फिलहाल ऐसे कोई इश्यूज नहीं है तो चिराग पासवान शायद नहीं बोल रहे हो, लेकिन इसका मतलब
सियासत में इशू हर हमेशा होता है, आज के तारीख में भी बहुत सारे इशू बिहार में हैं। इसलिए आप अगर ये कहेंगे कि मुद्दा नहीं है, मुद्दा तो है ही। आप कैसे उपेंद्र जी की यात्रा को लेके बोल दिया भगवान सिंह कुशवाहा ने कि भाई आपको BJP को साथ रखना चाहिए, हमको साथ रखना चाहिए, तो मुद्दा कैसे नहीं है? वन नेशन वन इलेक्शन का आज इशू आ गया है, क्या होगा नहीं होगा, बहुत बड़ा इशू है ये।
अभी मुसलमानों को लेके जो चल रहा है वक्फ संशोधन बिल को लेकर, उसमें बहुत सारे इशू आ गए हैं। तो आत्मजा जी, ऐसा आप नहीं कह सकती हैं कि मुद्दे नहीं हैं। सवाल है कि उस मुद्दे को उठाने का सही वक्त क्या है, वो भाजपा तय कर रही है, ना कि chiragpaswan तय कर रहे हैं, ना जीतन राम मांझी तय कर रहे हैं और ना दूसरे लोग कर रहे हैं। यानी जो बड़ी पार्टियां हैं, जनता दल यूनाइटेड और भाजपा, वो अपने हिसाब से चीज़ों को फिट कर रही है कि चुनाव लड़ना है तो साथ साथ चलिए और अनावश्यक जो ज़मीन छोड़ने लगते हैं आप लोग, वो ज़मीन मत छोड़िए।
सर, आप कह रहे हैं कि युद्ध और प्यार में कोई नियम नहीं होता है, तो कल को किसी के लिए भी तो नियम नहीं होगा। आज अगर भाजपा chiragpaswan की पार्टी पे अंकुश लगा रही है, जीतन राम मांझी या उपेंद्र कुशवाहा पे अंकुश लगा रही है, तो जदयू की भी बारी आएगी तो भगवान सिंह कुशवाहा क्या इस बात को भूल गए हैं कि कल को उन पे भी सवाल खड़े हो सकते हैं?
एकदम सही सवाल किया आपने, आपने एकदम सही सवाल किया। हम उसी पर आना ही चाहते थे कि क्या अगली बारी जनता दल यूनाइटेड की है। जनता दल यूनाइटेड जिस तरह से 120 सीटें मांग रही है, झारखंड में सीट मांग रही है, कल ही 4 सीट दिल्ली विधानसभा के लिए मांगा गया है, तो क्या भाजपा के लोग चुपचाप बैठे हुए हैं क्या? उनको नहीं पता चल रहा है कि चीज़ें किस तरफ बढ़ेगी जब चुनाव नज़दीक आएगा। तो आपको हम बता दें, जो अंदरूनी सोर्स है हमारे, वो यही बताते हैं कि ऑपरेशन जदयू भी चल रहा है। ऐसा नहीं कि नीतीश कुमार 120 130 सीट मांग लेंगे और BJP उनको देने जा रही है। दिल्ली में आप 4 सीट मांग लेते हैं, झारखंड में एक दर्जन सीट मांग लेते हैं, तो वो सब BJP आपको तस्तरी में परोस के दे देगी, ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है। BJP का ऑपरेशन जेडीयू भी चल रहा है। आप देखिए, जब सहयोगी पार्टी अपने कंट्रोल में रह जाएगी, उसके बाद BJP जेडीयू के लिए क्या करती है।
सर, एक कहावत है कि रस्सी को उतना कसना चाहिए कि वो टूटे ना, किसी भी चीज़ को उतना ही दबाना चाहिए कि उससे बुरा ना हो पाए। तो कहीं भाजपा के साथ तो ऐसा ना हो जाए, मान लेते हैं नीतीश कुमार के पास ऑप्शन नहीं है, लेकिन चिराग और छोटी पार्टियों के पास अभी भी 2-3 ऑप्शन है बिहार में, तो कहीं उनके ऑपरेशन से ऐसा ना हो कि ये लोग उनका साथ छोड़ दे।
नहीं, ठीक है, ये रिस्क तो लेके चलना पड़ता है ना सियासत में। आप तो किसी को बांध के रख नहीं सकते हैं। कोई भी राजनीतिक पार्टी है, वो कोई भी निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। आपको याद होगा पिछला चुनाव जब सीट बंटवारे के प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुकेश सहनी उठ के चले गए थे, वो तो एकदम लास्ट स्टेज था। तो पार्टियां स्वतंत्र है, कहीं भी आ जा सकती है, लेकिन हमारे कहने का आशय आत्मजा जी यही है कि BJP जो इतनी बड़ी पार्टी है, बहुत आसानी से अपने सहयोगी दलों के सारी शर्तों को मान लेगी, ये संभव नहीं है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि एकदम रस्सी को खींच के तोड़ ही दिया जाएगा, लेकिन एक लेवल पर भाजपा जरूर खींचेगी और वहीं तक खींचेगी जहां तक स्थिति कंट्रोल में रहे। और जहां तक नियम बनाने की बात है तो नियम राजनीति में बनता है, टूटता है, चलता है परिस्थिति के हिसाब से। अब बहुत जगह जिनको नहीं टिकट देना चाहिए उनको टिकट मिल जाता है और जिनको मिलना चाहिए उनका टिकट कट जाता है। अभी देखिए हरियाणा का उदाहरण ले लीजिए आप, कांडा को टिकट बच गया और भाजपा ने अपना कैंडिडेट वापस ले लिया सिरसा से। और कांडा कितने बड़े संत हैं, कांडा कांड आप लोग जानते ही होंगे। तो इस तरह से सियासत में चलते रहता है, चुनावी राजनीति है।
सर, मेरा आखिरी सवाल है कि भगवान सिंह कुशवाहा ने जो कल स्टेटमेंट दिया है वो केवल जदयू का स्टेटमेंट है या भाजपा की तरफ से भी कोई इशारा दिया गया होगा?
नहीं नहीं, भाजपा इस पर क्यों इंटरफेयर करेगी? देखिए वहाँ आप देखिए, जब भगवान सिंह कुशवाहा अगर कुछ बोल रहे थे तो कुशवाहा पॉलिटिक्स को लेके बोल रहे थे। कुर्था जहाँ से उपेंद्र कुशवाहा की यात्रा शुरू होने वाली है, उसी इलाके की सियासत करते हैं भगवान सिंह कुशवाहा भी। तो स्वाभाविक है कि उनके सियासत में एक इंटरफेयर होने जा रहा है। कुर्था से उनको भी चुनाव लड़ना है उस पर आसपास के इलाके से। तो जब कुशवाहा पॉलिटिक्स दाव पे होगी तो कुशवाहा नेता अपने अपने बयान दे रहे हैं। ऐसा थोड़ी है कि जनता दल यूनाइटेड की ये ऑफिशियल लाइन हो गई कि उपेंद्र कुशवाहा को यात्रा नहीं करनी है, लेकिन अपने अपने हिसाब से लोग बोलते हैं। अब जैसे अशोक चौधरी ने भूमिहारों के बारे में बोल दिया तो उसको आप जनता दल यूनाइटेड का ऑफिशियल लाइन थोड़ी बोल सकते हैं। उनकी अपनी सियासत है, अपनी चीज़ें छुपी हुई है। हाँ, मैसेज ये चला जाता है कि आपके पार्टी के लोग ने ऐसा बोल रहे हैं, इसका मतलब है कि आपको उसको रोकना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए। अभी तक भगवान सिंह कुशवाहा के बयान को लेकर जनता दल यूनाइटेड ने कुछ नहीं कहा। इसका मतलब है कि मोटे तौर पर पार्टी भी चाहती है कि उपेंद्र कुशवाहा की जो यात्रा हो रही है उसमें और लोग भी हों, दूसरी पार्टियों के भी लोग हों। अब ये तय करेगा शीर्ष नेतृत्व की क्या होना है, लेकिन इतना तय मानिए कि जो ताकतवर है वो अपने कमज़ोर लोगों को दबोचेगा ही सियासत में। ये खेल है सियासत का, इसको समझने की कोशिश कीजिए।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत शुक्रिया।
तो देखिए, बिहार की सियासत में जो भी NDA के सहयोगी दल हैं वो खुद को मजबूत करने की अगर कोशिश कर रहे हैं तो भाजपा की तरफ से कहीं ना कहीं उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है और शायद इसके पीछे कहीं भाजपा का डर भी छुपा हो सकता है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में भाजपा बिहार में खुद को प्रूफ नहीं कर पाई है। तो ऐसे में अब भाजपा को लग रहा है कि कहीं सहयोगी दल हैं वो खुद को ज़्यादा मजबूत करके ज़्यादा सीटों की डिमांड ना कर दे, इसलिए इस तरह की चीज़ें की जा रही है। तो देखना दिलचस्प होगा कि चिराग और उपेंद्र कुशवाहा के बाद क्या अब जदयू की बारी है जिस पर भाजपा शिकंजा कसेगी। पूरे इस मामले को लेकर आप क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें, वीडियो को शेयर करें और आगे की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।